Hello friends, welcome back to my channel Shashi Ki Tijori में आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है तरबूज के छिलके का रायता। रायते तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन तरबूज के छिलके का रायता आपने कभी नहीं खाया होगा। अक्सर हमारे घरों में जब भी तरबूज आता है, हम तरबूज का लाल पार्ट तो खा लेते हैं, लेकिन उसके छिलके को फेंक देते हैं। आज की रेसिपी देखने के बाद आप तरबूज के छिलके कभी नहीं फेंकेंगे, क्योंकि तरबूज के छिलके में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और फ्लेवॉइल्स होते हैं और ये इम्यून सिस्टम को बूस्ट करती हैं। फाइबर भी इसमें बहुत सारा होता है, इसीलिए आज हम इसका फ़ायदा उठाकर इसका रायता बनाएँगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट रायता होता है, आपको ये बेहद पसंद आएगा। और ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करके चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। यहाँ हमने ये तरबूज के छिलके लिए और इन्हें खूब अच्छे से हमने धो लिया है। इन्हें धोकर हमने कपड़े से पोंछ लिया है। ये इसका पीछे वाला जो ग्रीन पार्ट है ये हार्ड होता है, इसे उतार लेंगे। इसी तरह से हम सारे छिलकों का पीछे वाला जो डार्क वाला ग्रीन पार्ट है वो हटा लेंगे। और ये देखिए हमने इनका सारा ग्रीन पार्ट हटा लिया है और आगे का लाल पार्ट भी अच्छे से हटा लिया है। अब इन्हें हम ग्रेट करेंगे पतले वाले छेद से। और ये देखिए हमने पतले वाले छेद से इसे ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो इसे उबाल कर लें या फिर पका कर भी ले सकते हैं, क्योंकि ये छिलका थोड़ा हार्ड होता है। या फिर आप इसका रायता ऐसे ही बना लें, क्योंकि छोटे वाले छेद से कद्दूकस करने से ये काफ़ी महीन हो जाता है। ये देखिए हम यहाँ पर इसे थोड़ा पहले पकाएंगे, इसीलिए हमने लिया है एक पैन और इसमें दो चम्मच ऑयल डाल लिया है। ऑयल डालकर इसे गरम करेंगे। ऑयल गरम होने पर एक चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा थोड़ा सा चटकने के बाद इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ तरबूज का छिलका। इस तरह से करने से ये बहुत जल्दी बनता है और टेस्टी भी बनता है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम करेंगे मीडियम और तीन चार मिनट तक इसे पकाएंगे। इसे ऊपर नीचे पलटते रहेंगे और आप चाहें तो तीन चार मिनट तक इसको ढककर भी पका सकते हैं। मैं इसे खुले में ही पका रही हूँ और इसे थोड़ी थोड़ी देर में अलट पलट कर रही हूँ ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से एक जैसा पक जाए। इस तरह से इसे पकाने से ये जल्दी सॉफ्ट भी हो जाएगा और इससे जब रायता बनाएंगे तो रायते का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इस तरह से हमने इसे अलट पलट करके चार पाँच मिनट तक पका लिया है और छिलका सॉफ्ट हो गया है। अब गैस ऑफ करेंगे और इसे ठंडा करके एक बाउल में निकाल लेंगे। ये छिलके स्किन हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं और एज स्पॉटिंग को भी कम करते हैं। इसमें पोटेशियम, जिंक भरपूर मात्रा में होता है, जिससे ये बीपी को कंट्रोल करते हैं। इस रायते के लिए हमने यहाँ पर एक बाउल में दही ली है। इसे पहले ही हमने फेंट लिया था।
और इसमें आधा कप पानी भी डाल दिया था क्योंकि दही थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी थी। आप चाहें तो इसमें पानी डालें, नहीं तो वैसे ही दही में बना सकते हैं। और पके हुए छिलके हमने इस दही के अंदर डाल दिए हैं। इन्हें अच्छे से करेंगे मिक्स। और ये देखिए, हमने ये छिलके अच्छे से इसमें मिक्स कर दिए हैं और इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से है जो मुझे अभी गाढ़ी लग रही है, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। इसे भी मिक्स कर लिया है। ये देखिए, अब इस तरह की कंसिस्टेंसी हो गई है। अब इसमें कुछ मसाले मिलाएँगे। आधा चम्मच भुना हुआ जीरा और आधा चम्मच गरम मसाला। गरम मसाले से इसमें अच्छा टेस्ट आएगा। आधा चम्मच काले वाला नमक और आधा चम्मच सफ़ेद वाला नमक। आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। थोड़ी सी मैंने इसमें हरी मिर्ची भी डाली है काट कर, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच सूखा पुदीना की पत्तियों को ऐसे हाथ से क्रश करके डालेंगे, इससे रायते का स्वाद बहुत बढ़ जाता है और ये रायता पेट को ठंडा रखता है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा धनिया। हरा धनिया डालेंगे तो टेस्ट और अच्छा आएगा। ये रायता टेस्टी और हेल्दी तो है ही, इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन इसको और टेस्टी बनाने के लिए यहाँ हमने एक तड़का पैन में दो चम्मच देसी घी लिया है और घी को गर्म होते ही आधा चम्मच इसमें राई डाल दी है। राई या सरसों जो भी आप कह सकते हैं। वन फोर्थ चम्मच हींग डाली है। दो तीन साबुत लाल मिर्च डालकर पका लेंगे, हिला देंगे इसे अच्छे से और इसमें छः सात कड़ी पत्ते डाल देंगे। कड़ी पत्ते हैं तो डालें, नहीं तो इन्हें स्किप कर सकते हैं और फिर से हिला देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाएँ। और अब इसी टाइम इसे चम्मच से थोड़ा हिला दें और गैस ऑफ करें। गैस ऑफ करके इसे डाल देंगे रायते के ऊपर। ये तरबूज के छिलके से बना रायता विटामिन ए, बी, सी और फाइबर से भरपूर होता है और आप इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। आप चाहें तो इस छिलके से सब्जी बना सकते हैं, रायता बना सकते हैं, हलवा बना सकते हैं, पकोड़े बना सकते हैं या फिर इसके पराठे बनाकर भी खा सकते हैं। हमने आज ये टेस्टी सा रायता बनाया है और ये बहुत ही मस्त बनकर तैयार हुआ है। अब हमने इसके ऊपर तड़का डाल दिया और थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ी सी काली मिर्ची से इसे हम ऊपर से डेकोरेट कर देंगे, जो देखने में भी अच्छा लग रहा है।
और ये टेस्ट को भी बढ़ाएगा। ये देखिए कितना मज़ेदार और टेस्टी रायता बना है। कोई कह ही नहीं सकता कि ये तरबूज के छिलके से बनाया है। ये तरबूज के छिलके का लाजवाब superduperrayata बनकर तैयार है। आप अगर इसे एक बार बना लेंगे तो आप नॉर्मल रायता बनाना तो भूल ही जाएंगे। एक बार आप इसे ट्राई ज़रूर देना और हमें कमेंट करना नहीं भूलना। आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे ढेर सारा लाइक दीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसे शेयर भी कीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, have a nice day, stay healthy and be happy. फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।